स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Computer Wednesday में। आज हम लोग बात करेंगे, आप अभी नया नया Computer खरीदने का सबको होड़ चढ़ा हुआ है, तो उस जगह पे आप अपने Computer को पावर कैसे देंगे, यानी अपने Computer को, सर्वर को, नैस को या जो भी है उसको बिजली कैसे देंगे। तो आइए समझते हैं। तो एक थोड़ा सा रफ आइडिया ले लेते हैं कि क्यों इतना इंपॉर्टेंट बात है। आप ये समझिए कि अगर आपके घर में गंदी बिजली आती है, जो कि मेरे घर में काफ़ी बार होता है कि एक फेज़ शॉर्ट होता है और घर में दो जो एक्टिव फेज़ हैं उसमें 200 वोल्ट की जगह पे 300 आने लगता है, या कभी-कभी 300, 350, 400 तक पहुंच जाता है। तो ये कॉमनली होता रहता है। और आप लोग में से कई लोगों का इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट, चाहे पंखा हो, इन्वर्टर हो, टीवी हो, ये सब उड़ते रहता है। तो समझ लीजिए कि अगर गंदा पावर आया तो वो ऐसा नहीं है कि सिर्फ Computer का एक चीज़ उड़ाएगा, वो पूरा का पूरा Computer को उड़ा सकता है। और मतलब इस लेवल पर उड़ा सकता है कि आपका हार्ड डिस्क का ड्राइवर चिप उड़ जाए, आपका मदरबोर्ड का पावर डिलीवरी सर्किट उड़ जाए, इतना चीज़ वो उड़ा देगा कि पूरा का पूरा Computer फेंकना पड़ जाएगा। और उसमें अगर कोई इंपॉर्टेंट डेटा है तो भगवान आपको बचाए। तो हिसाब वही समझिए कि गंदा पावर ऐसा नहीं है कि सिर्फ अरे कभी रीस्टार्ट हो जाता है, नहीं नहीं नहीं, वो बहुत अच्छा खासा नुकसान कर सकता है। और सबसे बुरा बात यह है कि जो गंदा पावर में समझिए, जो बहुत गंदा नहीं होता ना, वो भी आपके इक्विपमेंट की लाइफ कम करता है। यानी कि आपका इक्विपमेंट कितना साल चलेगा वो घटने लगेगा और आपको पता ही नहीं चलेगा। अरे यार सबके घर में मॉनिटर तो 5-6 साल चलता है, मैं, मैं मॉनिटर खरीदता हूँ 2-3 साल के बाद बिगड़ने लगता है। कारण वही है कि गंदा पावर बहुत अच्छे से आपकी आयु घटा सकता है सारे इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट की। और उसमें समझिए लॉस जो होता है वो बहुत देखते देखते बहुत ज़्यादा पाइलअप होना है, खास करके इंपॉर्टेंट डेटा के मामले में बात करें। और वर्क जो आप काम कर रहे हैं, जैसे कोई ऑफिस हो या कोई कुछ भी आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं और उस दरमियान लाइन भाग गया, वर्क आपका लटक सकता है, उससे आपकी रोजी रोटी पे असर पड़ जाएगा सीधा सीधा। तो वो तो एक्सेप्टेबल ऑप्शन नहीं है। और चूंकि आजकल के ऑपरेटिंग सिस्टम और जो पूरा Computer वो इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो गया कि बिना सेफ शटडाउन के किए तो सीधे ओएस करप्ट हो जाता है। यानी कि अगर शटडाउन का कमांड दे दिया गया है तो ओएस अपने आप को शटडाउन कर लेता है। उसमें इतने सारे सब रूटीन्स हैं कि अगर वो सारे सब रूटीन नहीं किया जाए तो सीधे सीधे Computer लटक सकता है। कोशिश किया जाता है कि जनरली आपको ब्लू स्क्रीन ना आ जाए या आपको रीस्टार्ट एरर आ जाए। रीस्टार्ट एरर में तो फंस जाते हैं लोग कि मतलब ये बूट लूप हो रहा है, Computer घुस ही नहीं रहा, आपको अंदर स्टार्ट करने नहीं दे रहा। इसीलिए सेफ शटडाउन ज़रूरी है। तो ये समझ लीजिए कि गंदा पावर से मतलब रिस्क लेना बहुत हानिकारक साबित होगा आपके लिए लॉन्ग टर्म में। अब बात करते हैं सबसे पुराना, जिनका मतलब 1992 के आसपास जन्म हुआ है, उनको पता होगा CVT करके एक चीज़ आता था। स्कूल सब में पहले बहुत लगता था जब Computer बहुत बड़ी बात होती थी, उसे कहते हैं constant voltage transformer. तो ये समझिए कि अगर आपका मेन लाइन जो आ रहा है, मेन बिजली जो आ रहा है, उसमें फ्लक्चुएशन बहुत है, और अगर आपका कोई बिजली वोल्ट मीटर आप देख सकते हैं कि कांटा जब देखो तब हिलते रहता है, जब देखो तब हिलते रहता है, या UPS है, Computer से आप चला रहे हैं, जब देखो तब टुकुर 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 टिक टुक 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 कर रहा है, मतलब डिस्को बजने लग रहा है उससे, क्योंकि वो बार बार रिले ऑन ऑफ कर रहा है। तो यानी कि मतलब आपका जो मेन आ रही है, जो मेन बिजली आ रही है वो बहुत ज़्यादा गंदा है।
उस केसेस में सिर्फ और सिर्फ CVT आपको संभाल सकता है। इसे कहा जाता है constant voltage transformer. ये अब आजकल मार्केट में ऐसे गायब हो गया है, इसके जगह पे लोग स्टेबलाइजर लेने लगे हैं। स्टेबलाइजर इसके लिए ठीक है, ये मतलब आपका एसी के लिए, फ्रिज के लिए ठीक है, लेकिन सेमीकंडक्टर वाले चीज़ के लिए ठीक नहीं है। यानी कि आपका Computer, ओलेड नया नया ले, उसके लिए वो अच्छा नहीं है, क्योंकि वो जब भी स्विच करता है तो वो ऑफ हो जाता है उतने देर के लिए। CVT में कंटिन्यूस आउटपुट निकलता है, यानी कि जिस टाइम वो वोल्टेज को रेगुलेट कर रहा है उसमें कोई फ़र्क नहीं आता। तो इसी कारण से CVT अभी भी काफ़ी लोग खरीदते हैं और मुश्किल हो गया है और महंगा भी पड़ता है। लेकिन मान लीजिए आप कुछ ऐसा जगह पे जहाँ आपके पास बम बम इक्विपमेंट है, लेकिन उस इक्विपमेंट को सही बिजली जाना चाहिए, तो लोग घूम फिर के CVT ही लेंगे। और इंडस्ट्रियल एनवायरनमेंट में अभी भी यही इस्तेमाल होता है, क्योंकि इसमें स्विचिंग डिले नहीं होता। ये स्टेबलाइजर्स है नहीं कि बंद एक पहले एक लूप को डिस्कनेक्ट करो फिर दूसरा लूप को चालू करो, वो सब करने की लूप क्यों बोल रहा हूँ, कॉइल को चालू करने का बंद करने का जरूरत नहीं होता, एक ही कॉइल में रहता है एक्टिव। लेकिन इसमें बैटरी नहीं होता और बैकअप तो होता ही नहीं है। तो हिसाब ये समझिए कि ये बस गंदा पावर को साफ कर देता है आपके पास, और बहुत गंदा पावर आ रहा है, UPS UPS सब फेल होते रह रहा है, तब यही आपको बचा सकता है। इसीलिए CVT को मैंने बता दिया कि काफ़ी लोग इसको मतलब इग्नोर कर देते हैं, लेकिन कुछ कुछ जगह पर उम्मीद करता हूँ, मनाता हूँ कि आपको इसकी ज़रूरत ना पड़े, लेकिन अगर आप हैं उस जगह पर जहाँ का बिजली इतना ख़राब आ रहा है तो आपको यही लेना पड़ेगा CVT. अब बात करते हैं UPS. तो UPS ये समझिए कि इसे जनरली जो जो नॉर्मल UPS होता है उसे बनाया जाता है स्मॉल और कॉम्पैक्ट, यानी कि छोटा सा है, खरीदने का है, लगाने का है, दिमाग नहीं लगाना है आपको, वो एकदम सिंपल बनाया जाता है। और उसमें इनबिल्ट बैटरी होता है, जनरली सेवन एम्प आवर का ट्वेल्व वोल्ट का बैटरी रहता है। अब हिसाब ये समझिए कि ज़्यादा सपने मत देखिए वो बैटरी, मतलब पेपर में आप फैसिलिटीज लगाएंगे लिखाएगा कि वो एट्टी वाट्स का कैपेसिटी रखता है, मतलब एक बैटरी का टंकी अस्सी वाट का, अगर आप अस्सी वाट का लोड लगाते हैं तो एक घंटे में ये बैटरी डिस्चार्ज हो जाएगा। जनरली आपको पचास ही मिलने वाला है प्रैक्टिकली, सारा ही इनएफिशिएंसी को जोड़ दें तो। तो वैसे समझिए कि अगर आपका एक बैटरी वाला है पचास वाट है तो पचास वाट एक घंटे में होता है, तो अगर आप आधा घंटे में डिस्चार्ज करते हैं तो सौ वाट का लोड निकलेगा, पाँच मिनट में निकालते हैं तो घटाते जाइए। तो ऐसे करके जनरली आज के टाइम में आपको चौबीस वोल्ट वाला लेना पड़ेगा। तो एक तो सस्ते में काफ़ी पसंद सब लोग कर रहे हैं, जैसे उसमें एपीसी का बैकअप UPS 1100, ये मेरे पास यहाँ पे रखा हुआ है और मैंने इससे पहले माइक्रोटेक का लिया था और अच्छा खासा काम किया, लेकिन जब बिगड़ा और मैं बैंगलोर में था तो उस टाइम सर्विस सेंटर के अंदर जाके उनको दिया, वो लोग मुझे बल्ब जला के दिखा रहे थे उससे कि नहीं नहीं बल्ब तो जल रहा है, हम बोले बल्ब नहीं दिखाएगा, फ्लक्चुएशन फ्लक्चुएट होता था, लाइन आता जाता तो वो मेरा Computer रिबूट हो जाता था। वो उस उनका सर्विस का एक्सपीरियंस देख के मेरा दिमाग इतना खराब हो गया, मैं दोबारा कभी माइक्रोटेक रिकमेंड नहीं करता। सर्विस सेंटर में ले जाके मैं ऐसा नहीं नहीं बल्ब तो चल रहा है भाई, ऐसा कैसे होता है। और दूसरी बात, उसमें बैटरी सोल्डर था, यानी कि बैटरी को मैं बदल नहीं सकता हूँ क्योंकि बैटरी खत्म होता है, ये बैटरी है और आपका खूब लाइन आ जा रहा है तो ये सब बैटरी ज़्यादा नहीं चलने वाला, तीन साढ़े तीन साल में रो देगा, तो आपको बदलना होता है। और इनका बैटरी सोल्डर था, तो मतलब तार काट के फिर से छील छाल के करना पड़ता, तो इसीलिए मैंने छोड़ दिया। तो एपीएससी में दो फायदा आपको पहले मिलता है, पहला ये इसमें सर्ज प्रोटेक्टर हर में दे देते हैं, दूसरा बैटरी सोल्डर नहीं रहता है, और तीसरा इस, ए, इसके मतलब जो इक्विपमेंट बनाया गया है ये मेड इन इंडिया में काफ़ी सारा इंप्रूवमेंट किया हुआ है। जैसे कि इसका वोल्टेज रेंज एक्चुअली माइक्रोटेक से ज़्यादा है, कितने लो वोल्टेज से कितना ऊपर वोल्टेज को ये संभाल सकता है, ये ज़्यादा अच्छा है उस मामले में। तो इसीलिए ये चूँकि मैं ऑलरेडी यूज़ कर चुका हूँ चार पाँच साल से, तो मैं किसी को कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ। हाँ, अब आपके घर में बहुत ज़्यादा ख़राब बिजली है तो इसका भी लिमिट है, बच्चे की जान मत ले लेने वाले बात आइए। तो ये मैंने अमेजोन का नीचे लिंक दे दिया, अगर आप कुछ लेना चाहते हैं जिस पर आप 80 से 99% तक आप रहें कि नहीं ये नहीं बिगड़ना चाहिए, तो ये आपको जनरली अच्छा मिलेगा। और इसका रिस्पॉन्स बहुत तेज होता है, मतलब लाइन कटा धड़ाक से कुछ मिली सेकंड, जनरली UPS की रेटिंग 5 मिली सेकंड के अंदर रहनी चाहिए कि 5 मिली सेकंड होने से पहले आपका पावर सप्लाई को वो बैटरी चलाने लगे। ऐसा क्यों? क्योंकि आपके पावर सप्लाई में कैपेसिटर रहता है, वो कैपेसिटर ड्रेन होता रहता है। इसीलिए आप देखते हो कि अगर मतलब लोड आपका कम है Computer में तो नॉर्मल इन्वर्टर में भी Computer बंद नहीं होता, क्या कि वो कैपेसिटर डिस्चार्ज होने से पहले आपका इन्वर्टर आ जाता है ऑनलाइन। तो उसमें जनरली कहा जाता है इन्वर्टर का स्विचिंग होता है 20 मिली सेकेंड में, आपको 5 मिली सेकेंड के अंदर रहना है, तो UPS ही सबसे बेस्ट उसमें मानना रहता है। लेकिन इसका एक दिक्कत है, चूँकि छोटे छोटे बैटरी चल रहा है ये, मतलब समझिए बनाया जाता है शॉर्ट रन टाइम के लिए, इसीलिए आपको कई बार काफ़ी जगह पे लोग दिखे ना कि इससे निकाल के बैटरी लगा के बड़का लगा दिए, कभी ना करें, ये बनाया नहीं गया है। इसका जो इलेक्ट्रॉनिक्स है उसका जो थर्मल हैंडलिंग कैपेसिटी है, यानी कितना गर्मी वो बर्दाश्त कर सकता है, वो ज़्यादा नहीं है। इसीलिए आपको यही रेटिंग का इन्वर्टर मिलेगा, वो एक बड़ा होगा। कारण वही है कि ये गर्मी बहुत लंबे समय तक नहीं बर्दाश्त कर सकता। तो अगर आप इसमें ज़बरदस्ती का लगा दिया है, 220 एम्प पावर का बैटरी लगा दिया, चलता रहेगा, ये रो देगा, इसका इन्वर्टर लाइक पीसी भी मेल्ट हो जाएगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये सब बनाया जाता है शॉर्ट रन टाइम के लिए, यानी कि लाइन भागा, ये चिल्लाना शुरू करेगा, आप शांति से बंद कर दीजिए Computer, ज़्यादा इस पर लोड मत दीजिए। और ये सब जनरली स्क्वायर वेव रहता है। ये दूसरा कारण है, मैं कहूँगा कि कभी भी ये सबको ऐसा बैटरी हैकिंग मॉड करके ये कर देने का वो कर देना ना करें, क्योंकि अगर स्क्वायर वेव से आपके Computer में जाने लगा, ज़्यादा टाइम तक Computer नहीं बर्दाश्त कर सकता है स्क्वायर वेव का। मतलब आप देखिए ना, स्क्वायर वेव आपको पता कैसे चलता है, पंखा का आवाज़ आने लगता है, क्योंकि स्क्वायर वेव अच्छा नहीं होता है। बस इमरजेंसी के लिए कुछ देर के लिए लाइन भागा, स्क्वायर वेव में आ गया, सिस्टम आप सेफली शट डाउन करिए, ठीक है, पावर सप्लाई की बैंड नहीं बचेगी। लेकिन आप उसी पर 4-5 घंटे चलाने लगे, पावर सप्लाई बोलेगा भाई मैं नहीं हैंडल कर सकता। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। सस्ते में सबसे सस्ता, सबसे सिंपल ऑप्शन ये है। और इसका एक सबसे बड़ा बात है जिस कारण से ये इन्वर्टर से अलग होता है, ये लाइन इंटरैक्टिव रहता है। आप कभी भी इसका मैनुअल पढ़ेंगे लिखा रहता है लाइन इंटरैक्टिव, उसका मतलब क्या होता है, जो वोल्टेज आ रहा है वो आपके Computer में जाने से पहले एक रेगुलेटर से गुजरता है, वहाँ पर चेक किया जाता है कि क्या ये वोल्टेज सही है। अगर वोल्टेज कम है तो ये वोल्टेज बढ़ा देगा स्टेबलाइजर जैसा। तो समझिए UPS और स्टेबलाइजर दोनों है। तो हर UPS जो रहता है जिसमें लिखा रहता है लाइन इंटरैक्टिव, उसका वही मतलब होता है कि आपको स्टेबलाइजर लगाने की जरूरत नहीं है। CVT आपको भले लगाना पड़ जाएगा क्योंकि ये वोल्टेज अप डाउन करेगा, बस आप देखेंगे to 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 कर रहा है, यानी कि वो बेचारा वोल्टेज आपका बहुत फ्लक्चुएट कर रहा है, ये हैंडल नहीं कर पा रहा है। तो CVT इसके पहले लगा दिया जाता है कभी कभी कि अगर बहुत गंदा वोल्टेज आ रहा है तो। तो ये समझना बहुत जरूरी है, ये वोल्टेज को सुधार के भेजता है आपके Computer में और कुछ ही देर के लिए बनाया जाता है क्योंकि ये स्क्वायर वेव रहता है। आप साइन वेव वाला आप देखेंगे UPS दाम 35-36 हज़ार का आता है सिर्फ UPS का, ये बैटरी का तो बहुत भी नहीं कर रहा हूँ। तो ये हो गया सबसे सिंपल ऑप्शन, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए, सिस्टम को सेफली शट डाउन करने के लिए आपको रहेगा। और ये मैं एपीसी का जो यूज़ कर चुका हूँ कई साल तक, तब मैं आपको बोल सकता हूँ, नीचे अमेज़न का लिंक दिया हुआ है।
अब बात करते हैं UPS Inverter. ये आजकल हर जगह पॉपुलर हो गया, चाहे वो माइक्रोटेक हो चाहे लूमेंस का हो। तो लूमेंस का मेरे पास खरीदा हुआ है पिछले तीन साल से, तो ऑलमोस्ट हो गया। तो हिसाब ये समझिए, ये सब जनरली एक्सटर्नल बैटरी पर चलता है और इसीलिए आपका पावर रेटिंग आपको सेम मिल सकता है कि जितना आपका छोटा UPS का पावर रेटिंग है उतना ही आपको ये बड़का बड़का बॉक्स में मिलेगा। लेकिन ये सब बनाया जाता है कि उतना थर्मल लोड को लंबे समय तक बर्दाश्त कर सके। सब में देखिएगा फ़ैन रहते हैं बड़ा बड़ा और कंपोनेंट इतने बड़े रहते हैं कि वो सौ डिग्री तक का गर्मी आराम से बर्दाश्त कर सके। तो ये सब बारह वोल्ट का मिलेगा सबसे छोटा, चौबीस वोल्ट जनरली आपको आम लोगों के लिए चौबीस वोल्ट सही रहता है, छत्तीस वोल्ट थोड़ा ज़्यादा आप बह रहे हैं, फोर्टी एट वोल्ट बह गए आप भावनाओं में तो बात अलग है। और ये सब का सबसे बड़ा फ़ायदा रहता है कि ये लॉन्ग टाइम देता है, यानी कि मेरे केसेस में मैं यूट्यूब चैनल नहीं चला पा रहा था शुरू के एक महीना में, क्योंकि लाइन इतना भागता था कि UPS, सिर्फ UPS में मैं नहीं काम कर पा रहा था, हो ही नहीं रहा था। लाइन भाग रहा था बंद करो, काम करना स्टार्ट किए, लाइन भागा बंद करो, तो घूम फिर के मुझे लेना ही था। और UPS आप कितना बड़ा ले लेते हो बनाया नहीं जाता कि कई कई घंटा चला सके, इन्वर्टर बनाया जाता है कई कई घंटा चलाने के लिए। तो उसमें मैंने लिया यही दो के वी ए वाला लिया और इसमें दो सौ बीस एम्प आवर की बैटरी डाल दी। ज़रूरी नहीं है अगर आपको उतना बड़ा बैटरी लेने की, अगर मान लीजिए आपका लाइन कुछ ही घंटे भागता है, मेरे केस में बहुत गंदा भागता था, इसीलिए हम लोग एकदम डिसाइड किया गया कि नहीं ऐसा लो जो कुछ साल तक खींच सके। तो उस केसेस में आप जितना बड़ा बैटरी अफोर्ड कर सकते हो वो लीजिए और उससे लंबे समय तक चलता है। लेकिन आप हर इस तरह का UPS Inverter हो, चाहे वो माइक्रोटेक का हो चाहे वो किसी भी और ब्रांड का हो, हमेशा आप ध्यान देंगे उसमें दो मोड रहता है। एक मोड रहेगा कुछ भी हो सकता है इको सेविंग, और एक रहता है UPS मोड। तो UPS मोड का ये समझिए, UPS मोड में अगर ये नहीं है तो ये UPS की तरह नहीं बिहेव कर रहा है। आ, तो उसका फ़र्क ये पड़ता है कि जो स्विच करेगा, लाइन डिस्कनेक्ट हुआ स्विच करेगा, वो बीस मिली सेकंड तक खा सकता है, यानी आपका Computer शट डाउन हो जाएगा। काफ़ी बार लोगों को लगता है कि यार मैंने UPS Inverter लिया, मेरा Computer क्यों बंद हो जाता है लाइन भागने पर। वो वही है कि पीछे का स्विच UPS मोड में नहीं है, ये आ, मतलब बहुत क्विक स्विच नहीं कर पाता। लेकिन अगर आप UPS मोड में रखते हैं, स्विच स्विचिंग तुरंत करेगा, लेकिन फिर बोलेंगे अगर वैसा है कि स्विच तुरंत कर सकता है तो कंपनी ऑप्शन क्यों दे रही है आपको ऑन ऑफ करने का, क्योंकि ये लाइन इंटरेक्टिव नहीं होता, यानी कि लो टॉलरेंस है। जैसे ही आपका मान लीजिए वोल्टेज रेंज लिखा रहेगा, आप इसका मैनुअल पढ़ेंगे लिखा हुआ रहेगा, हर मॉडल में अलग अलग रहता है, तो लिखा रहेगा कि अगर 250 से ऊपर वोल्टेज गया वो डिस्कनेक्ट कर देगा, या 180 से नीचे गया, जनरली नीचे वाला 180 रहता है, 180 वोल्ट से नीचे गया वो सीधे डिस्कनेक्ट कर देगा। अब आराम से आपका हो सकता है कि 160 आपके यहाँ बिजली आ रहा है या 170 ही आ रहा है, अब वो है चार पाँच घंटा है, आपका ऑलमोस्ट सारा इक्विपमेंट 170 संभाल सकता है, चल रहा है, लेकिन ये आपका इन्वर्टर डिस्चार्ज हो ही जा रहा है क्योंकि उसके लिए वोल्टेज नहीं है। UPS मोड में यही इसका सबसे बड़ा साइड इफेक्ट है। और ये लाइन इंटरेक्टिव ना होने के चलते जो गंदा वोल्टेज आता है उसे बढ़ाता चढ़ाता नहीं है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो UPS मोड में रख रहे हैं, आपके घर में बिजली का वोल्टेज में कभी दिक्कत नहीं होता, बम बम काम करेगा, टेंशन नहीं लेना। लेकिन अगर आपका वोल्टेज बहुत फ्लक्चुएट होता है और कई बार आप देख रहे हैं यार UPS मोड में है, लाइन है लेकिन मेरा UPS क्यों चल रहा है, कारण वही होगा कि वोल्टेज बहुत आ, मतलब डाउन है, मतलब उसका जो थ्रेशोल्ड है उस थ्रेशोल्ड से या तो ऊपर है या तो नीचे है। तो उस केस में ये सीधे कट ऑफ कर देता है, बैटरी पे चलाने लगता है। और लाइन इंटरेक्टिव ना होने के चलते साइड इफेक्ट ये होता है कि 180 वोल्ट आपके Computer में घुस रहा है, वो अच्छा नहीं है। Computer पावर सप्लाई उतने तगड़े नहीं बनाए जाते इंडियन अप्लायंस की तरह की हमें 90 वोल्ट से लेकर 300 वोल्ट तक चलेंगे, वैसा नहीं बनाया जाता इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस, तो वो समझ लीजिए कि अच्छा नहीं है। तो आप उसे सुलझाएं कैसे? सुलझाने का सबसे सस्ता ऑप्शन होता है कि इसके पहले या CVT लगा दें अगर फ्लक्चुएशन बहुत है, और फ्लक्चुएशन नहीं लेकिन वोल्टेज कम बेसी होता है तो स्टेबलाइजर, स्टेबलाइजर सस्ते में पड़ जाता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए हर इन्वर्टर में आपको ऑप्शन दिया जाता है स्विच का कि अगर आपको अपने वोल्टेज पे भरोसा है तो UPS मोड में रखिए, नहीं वोल्टेज पे भरोसा है इन्वर्टर मोड पे रखिए। लेकिन इन्वर्टर मोड पे रखने में आपका Computer बंद हो सकता है, बहुत अच्छा चांस है कि वो 20 मिली सेकंड तक ले लेगा स्विच करने में और आपका ये हो जाएगा, क्या बोलते हैं, मतलब Computer शट डाउन होगा। ओ अभी लाइन भागा, अभी लाइन भागा। तो ये बात आपके लिए समझना बेहद ज़रूरी है कि ये सब लाइन इंटरेक्टिव नहीं होता। गंदा वोल्टेज आएगा, गंदा वोल्टेज बाहर निकल जाएगा, बस जिस टाइम वो बैटरी पे चल रहा है वो आपको शुद्ध वोल्टेज देगा। और ये सब चूँकि आजकल मतलब आपको छः हज़ार के आस रुपये में आपको साइन वेव मिलने लगे, यानी कि कई घंटे आप इससे अपना इक्विपमेंट चलाएंगे, इक्विपमेंट स्वाहा नहीं होगा। तो ये काफ़ी अच्छा मिडिल ग्राउंड है काफ़ी लोगों के लिए जिनको है कि नहीं मेरा Computer पे मैं काम करता हूँ लंबे समय तक और उस दरमियान नहीं बंद होना चाहिए, लोग ये खरीदते हैं। जैसे वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, आपको पता है रात में कभी लाइन नहीं भागता, लेकिन दिन में आपको काम करना और दिन में ही भाग रहा है, तो आप क्या करेंगे, तब आप इस तरह का इक्विपमेंट लेना आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगा। और आपको आजकल खूब सारे दुकान सब में भी ये देखने लगा, लोग जनरेटर पहले रखते थे छोटा छोटा, अब यही सब रखने लगे बड़ा बड़ा, खास करके Luminous का, क्योंकि Luminous का प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो काफ़ी अच्छा है। मुझे बस ये भी मुझे लिए हुए तीन साल हो गया, सब चीज़ सही है, बस पता नहीं किस इंजीनियर ने डिज़ाइन किया है, कुछ भी नहीं है इसमें। इसको बीप को बंद करने का ऑप्शन नहीं दिया, बीप सिर्फ एक टाइम बजना चाहिए जब कुछ फॉल्ट हो गया, बैटरी डाउन हो गया, बीप कर क्यों रहे हो, सीधे बंद हो जाओ ना, मैं करूँगा क्या, अगर बैटरी डाउन हो गया तो बंद हो, क्यों बीप कर रहे हो, और ये लाइन भागता है तब बीप करता है, इसलिए मैं क्या करूँगा जान के, तुमको रखा है, you are uninterruptible, तू खुद क्यों इंटरप्ट कर रहे हो मेरे को। तो है थोड़ा सा उटपटांग चीज़ है, लेकिन आपको यही बात समझना, इसलिए हमेशा ध्यान दें हर UPS Inverter में आपको पीछे स्विच दिया जाएगा और वो स्विच हमेशा UPS मोड में रहना चाहिए अगर आप ये Computer पे डायरेक्ट चला रहे हो। और वोल्टेज से आपको बार बार शिकायत आ रहा है, आप देख रहे हैं कि लाइन है फिर भी UPS ऑन दिखा रहा है, चार्जिंग नहीं हो रहा है, तो यानी वोल्टेज थ्रेशोल्ड से बाहर है। एक स्टेबलाइजर लगा दीजिए, जितना Kva का उस Kva से थोड़ा सा ऊपर, जैसे अगर ये लिखा था दो Kva का है तो 2.5 Kva का स्टेबलाइजर लगा दीजिए इसके पहले, ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर, समस्या सॉल्व हो जाएगा। अब बात करते हैं, नहीं आपको हौच-पौच नहीं लेना, आपको ऐसा चीज़ लेना है जिसके बाद कोई टेंशन ना हो। तो दादाजी के बारे में बात करते हैं, Double Conversion UPS. यही आप एटीएम में, बैंक्स में, हॉस्पिटल में, कॉरपोरेशन में, सर्वर्स में यही देखते हैं, ये सबसे ऊपर है। मतलब आपको अपने इक्विपमेंट को ऐसा रखना है कि उसका कुछ ना बिगड़े, बाल बांका ना हो, तो यही खरीदा जाता है। और इसे जनरली हम लोग ऑनलाइन कहते हैं, लेकिन इसका टेक्निकल नाम है Double Conversion UPS. यानी कि इसमें जो मैंने इसका पूरा डिटेल वीडियो बना दिया मेरे चैनल पर, आप देख लीजिए, मिल जाएगा। हिसाब यह कि एसी जो बिजली आती है ना, वो डायरेक्ट कनेक्ट ही नहीं रहता आपके लोड से, तो ये लाइन इंटरेक्टिव जैसा नहीं है, लाइन से बात मतलब देखेगा वोल्टेज कम है या ज़्यादा है, वो सब कुछ नहीं करता, वो सीधे आता है एसी, उसे एक डीसी में बदला जाता है, डीसी में बदल के वो बैटरी में डाला जाता है, और फिर बैटरी से डीसी जो निकला वो एक कन्वर्टर में जाता है, वो एसी में बनता है और वो एसी से आपका लोड चलता है। यानी कि आपका एसी में कम वोल्टेज है कोई फर्क नहीं पड़ता, ज़्यादा आए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फ्लक्चुएट करे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, ऑन ऑफ हो यानी मतलब कट ऑफ हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो कभी चल ही नहीं रहा है, वो मेंस पे कभी चल ही नहीं रहा, वो हमेशा डीसी पे चल रहा है। और डीसी में चूंकि साइन वेव नहीं होता, उसका स्विचिंग नैनो सेकंड्स के अंदर भी हो जाता है। मतलब आपका आराम से आप ऐसा रख सकते हैं कि दो तार है, यहाँ पे एक आ, मतलब सेमीकंडक्टर है, वो बस मतलब अगर ऑन ऑफ जब तक दोनों ऑन है वो एक को चूज़ करेगा, जैसे ही एक कट हो गया ऑटोमेटिकली जाने लगेगा, कोई स्विचिंग डिले नहीं होता है। मतलब आप ऑसिलोस्कोप लगा के देख लीजिए तो भी आपको स्विचिंग डिले नहीं दिखेगा कि अरे पाँच सेकंड के लिए लाइन भागा था ना, कुछ नहीं। तो ये सबसे बेस्ट होता है। और चूँकि ये सीधे मेन से हटा देता है, ये इंडिया के लिए सबसे अच्छा है। और इसका एक दूसरा फायदा होता है, अगर इस तरह का हैवी इक्विपमेंट आप इस्तेमाल करते हैं बैंक सब में, तो आप लोग कभी सोचते हो ना कि मतलब बैंक सब का Computer सब इतना साल तक कैसे चल जाता है, जबकि हम आपके घर का Computer सब नहीं चलता उतना। कारण वही है, अच्छा पावर आपके सारे इक्विपमेंट की लाइफ को फुल कर देता है। फ्लक्चुएशन से हर इक्विपमेंट्स की बैंड बचती है। अगर आपका बिजली बम बम आ रहा है उसमें कोई दिक्कत नहीं, कोई पावर मतलब फ्लक्चुएशन नहीं, कोई वोल्टेज अप डाउन नहीं हो रहा, एकदम कंटिन्यूस है, स्टेबल रिलायबल है, आपका इक्विपमेंट बहुत लंबा चलने वाला है। तो इसीलिए बेस्ट प्रोटेक्शन पॉसिबल यही होता है। साइड इफेक्ट, बैंक के जितना आपका बैंक बैलेंस भी होना चाहिए तभी आप खरीद पाएंगे, क्योंकि ये बहुत महंगा होता है। और कारण ये है कि मतलब आपको लगता है वो Inverter महंगा है, ये बोलेगा हटो हटो, मतलब जितना रेटिंग आपको दो के वी ए का ऑनलाइन UPS लेंगे आ, मतलब उसका दाम साठ हज़ार आ जाता है। कारण यही है क्योंकि ये ऐसा बनाया जाता है कि उसका जो ए सी टू डी सी सर्किट है वो हमेशा चल रहा है, ऐसा नहीं कि बैटरी चार्ज हो गया तो रुक जाओ, वो हमेशा चल रहा है। प्लस जो डी सी टू ए सी बनाता है वो भी ऐसा नहीं कि लाइन भागा तब वो काम करेगा, वो हमेशा काम कर रहा है। यानी ये दोनों पार्ट इसके ट्वेंटी फोर इंटू सेवन चलते रहते हैं। तो बहुत ज़्यादा इसके कंपोनेंट्स को बनाया जाता है बीफी की, मतलब उतना गर्मी को उतना इंड्योरेंस दे पाए कि वो चलता रहे। इसीलिए ये सब में जनरली फ़ैन दिखेगा, और जनरली ये सब महंगा इक्विपमेंट होता है तो लोग और महंगा बना देते हैं कि ठीक है जब आप लिए रहे हो तो महंगा ही लो, तो आपको मिलेगा एक सौ वोल्ट वाला सिस्टम, दो सौ वोल्ट वाला सिस्टम मिल जाता है। और याद रखिए ये सब डीसी वोल्टेज है, बच्चों के खेलने की चीज़ नहीं है। आप छू दिए नब्बे वोल्ट डीसी तो आप सीधे ऊपर जाएंगे, दाएं बाएं नहीं, सीधे ऊपर चले जाएंगे। तो ये होता है सबसे हाई लेवल पे Double Conversion UPS. ये अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं। और आजकल चूँकि बहुत लोग ओलेड टीवी सब खरीदने लगे हैं, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट खूब सारे खरीदने लगे हैं, हाई एंड का स्पीकर वो सब हो जाए, वो सब केसेस में लोग माइक्रोटेक एक छोटा छोटा यूनिट बनाता है जो दो तीन के वी ए का रहता है, वो ऑनलाइन UPS रहता है। तो फ़ायदा वो आपको सारा ऑनलाइन UPS का बेनिफिट देगा। साइड इफेक्ट जो कि इसमें बैटरी वही सेवन एम्प आवर वाला बैटरी इस्तेमाल होता है, वो ज़्यादा देर नहीं चलेगा। वो बस ऐसा बनाया कि आप आराम से जैसे कोई पिक्चर देख रहे हैं, आपका ओलेड है एकदम दो साढ़े तीन लाख का आप ओलेड लिए हैं तो उसको कुछ ना हो, मतलब होता है हर के घर में हो सकता है, तो भाई पचास हज़ार खर्च करो ताकि आपका दो लाख बच जाए, ठीक है। और जो लोग म्यूजिक सुनते हैं उनके लिए ऑडियो मतलब वोल्टेज वोल्टेज ख़राब नहीं आना चाहिए, नहीं तो सारा ऑडियो इक्विपमेंट उड़ जाता है, खास करके जो अच्छा क्वालिटी का रहता है। तो इसीलिए डबल कन्वर्शन अगर आपका इक्विपमेंट सीरियस है, सारे ए टी एम्स में आपको देखने को मिल जाएगा, हॉस्पिटल में देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे भी कुछ भी सीरियस है आप घूम फिर के यही लोगे। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन, आप अपने Computer को पावर कैसे करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, कुछ सीखने मिला हो, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे को कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लेकर मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।